Hello everyone, this is PURU JANUTHARIA। ये है ग्लैंड पार्ट फोर। इससे रिलेटेड ऑलरेडी तीन वीडियोस मैं अपने चैनल पर डाल चुका हूँ, जहाँ पर हमने थायराइड ग्लैंड तक बात कर ली थी। ठीक है, थायराइड ग्लैंड, हाइपोथायरॉयडिज्म, हाइपरथायरॉयडिज्म, ठीक है, एक्सेट्रा, यहाँ तक बात कर ली थी। उसके बाद अपन बात करते हैं आगे आज एड्रिनल ग्लैंड, अधिवृक्क ग्रंथि। तो it is present above the kidney. तो ये जो होती है वो किडनी के ऊपर स्थित होती है। प्रत्येक वृक्क के शीर्ष पर पीले भूरे रंग की चार से छः ग्राम की टोपी के समान अधिवृक्क लगी रहती है। ठीक है, इसमें इसके कैरेक्टरिस्टिक बता दिया, मतलब सॉरी इसकी पहचान बता दी। कलर कैसा होता है? पीला भूरा रंग। ठीक है, साइज क्या है इसका? आ, चार से छः ग्राम का। ठीक है, साइज हो गया इसका, या वजन हो गया। ठीक है, और ये कहाँ पर होती है? वृक्क के शीर्ष पर स्थित होती है। ठीक है, इसकी आकृति क्या होती है? टोपी के समान। ओके, तो ये जो ग्रंथि है वो दो भागों में बटी होती है। पहला भाग होता है एड्रिनल कॉर्टेक्स, दूसरा होता है एड्रिनल मेडुला। तो पहला बात करते हैं अपन एड्रिनल कॉर्टेक्स की। तो it is outer part of adrenal gland. ठीक है, तो ये अधिवृक्क ग्रंथि जो होती है उसका बाहरी भाग होता है। इट प्रोड्यूसेस फॉलोइंग हार्मोन्स। ठीक है, तो ये जो है ये निम्न हार्मोन स्रावित करता है। ठीक है, पहला हो गया ग्लूकोकॉर्टिकॉइड। ठीक है, इसका मुख्य कार्य भोजन के विभिन्न अवयवों के उपापचय, यकृत में ग्लाइकोजेनेसिस, प्रोटीन से ग्लूकोज का निर्माण, जल तथा इलेक्ट्रोलाइट का शरीर में वितरण एक्सेट्रा का नियंत्रण करता है। ठीक है, तो ये क्या-क्या कंट्रोल करेगा? विभिन्न अवयवों के मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करेगा, लीवर में ग्लाइकोजेनेसिस को कंट्रोल करेगा, प्रोटीन से ग्लूकोज निर्माण को कंट्रोल करेगा, जल तथा इलेक्ट्रोलाइट का शरीर में वितरण एक्सेट्रा को नियंत्रण करता है। तो मेनली क्या है, it controls glucose level inside the body. तो ठीक है, हमारे बॉडी के अंदर जो ग्लूकोज लेवल है उसको कंट्रोल करता है ये मेनली। ठीक है, दूसरा हो गया मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स। ठीक है, तो it controls level of minerals and salt inside the body. ठीक है, तो ये जो है मिनरल और सॉल्ट के स्तर को या मिनरल या सॉल्ट को कंट्रोल करता है अपनी बॉडी के अंदर। ठीक है, फॉर एग्जांपल हो गया एल्डोस्टेरोन। ठीक है, तो ये क्या करता है? एक्ट ऑन किडनी, ये किडनी पर कार्य करता है। ठीक है, तो ये क्या है? लवण प्रतिधारक हार्मोन है या फिर सॉल्ट रिटेनिंग हार्मोन है। ठीक है, क्योंकि इसके प्रभाव से क्या ईसीपी और रुधिर में सोडियम, पोटेशियम और क्लोराइड आयनों की तथा इन्हीं के अनुसार जल की उपयुक्त मात्रा बनी रहती है। ठीक है, तो एल्डोस्टेरोन क्या हो गया? सॉल्ट रिटेनिंग हार्मोन हो गया। ठीक है, इसके प्रभाव से क्या होगा? ईसीपी और ब्लड में जो होते हैं सोडियम, पोटेशियम और कैल सॉरी क्लोराइड, ठीक है, इनको कंट्रोल करता है। ठीक है, और इससे क्या होता है? जल की उपयुक्त मात्रा, उपयुक्त मात्रा बनी रहती है। ठीक है, अगला हो गया सेक्स हार्मोन्स या लिंग हार्मोन्स। एड्रिनल कॉर्टेक्स जनन अंग का विकास नियंत्रित करता है। अतः एड्रिनल कॉर्टेक्स से प्रत्येक व्यक्ति में कुछ नर हार्मोन अर्थात एंड्रोजन्स और अति सूक्ष्म मात्रा में मादा हार्मोन अर्थात एस्ट्रोजन स्रावित होता है। ठीक है, प्रत्येक मेल में दोनों हार्मोन पाए जाएँगे, लेकिन एंड्रोजन की मात्रा अधिक इसलिए नर समान लक्षण, ठीक है, एस्ट्रोजन की मात्रा कम इसलिए फीमेल के समान लक्षण बहुत कम, ना के बराबर नहीं। ठीक है, these hormones controls development muscle of reproductive system. ठीक है, तो रिप्रोडक्टिव सिस्टम की जो मसल्स होती है उनके डेवलपमेंट को कंट्रोल करते हैं। ठीक है, अगला है एड्रिनल मेडुला। ठीक है, ये इनर पार्ट होता है। ठीक है, it produces, तो ये क्या क्या प्रोड्यूस करता है, तो पहले देख लेते हैं अपन एपिनेफ्रिन या एड्रीनलिन। ठीक है, यह हार्मोन अनुकंपी तंत्रिका तंत्र से नियंत्रित होने वाली क्रियाओं को नियमित करता है। अनुकंपी तंत्रिका तंत्र का मतलब क्या है, एक दो तरह के तंत्रिका तंत्र होते हैं ना, एक सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है, एक सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम होता है। ठीक है, तो ये दूसरा वाला, ठीक है, सेंट्रल नहीं सिंपैथेटिक। आगे देखते हैं, यह कार्यकारी अंगों इफेक्टर ऑर्गन्स को प्रभावित करता है। बिल्कुल, कार्यकारी अंगों पर प्रभावी होने के एड्रीनलिन अरेखित पेशियों को उत्तेजित करता है। ठीक है, प्रभावी होने के लिए क्या करेगा एड्रीनलिन, अरेखित पेशी जो होती है, ठीक है, उनको उत्तेजित करेगा। ठीक है, जिससे त्वचा व आंतरांगों में रुधिर वाहिनियों एवं कोशिकाओं की दीवार सिकुड़ जाती है। ठीक है, इससे होगा क्या, चलो एक बार फिर से देख लेते हैं। कार्यकारी जो अंग होते हैं, इफेक्टिव ऑर्गन्स जो होते हैं, उन पर क्या करेगा एड्रीनलिन, वहाँ की जो अरेखित पेशी है, ठीक है, उन पेशियों को क्या करेगा, उत्तेजित करेगा, जिससे त्वचा व आंतरांगों में रुधिर वाहिनियों एवं कोशिकाओं की दीवार सिकुड़ जाती है। इससे क्या होगा, बीपी बढ़ेगा, हार्ट बीट बढ़ेगा, रोंगटे खड़े हो जाते हैं, ठीक है, रेस्पिरेटरी रेट बढ़ जाती है, स्वेटिंग बढ़ जाती है और आईज बल्ज करती है। ठीक है, आईज बल्ज कर जाती है। तो क्या हो गया, बीपी बढ़ा, हार्ट बीट बढ़ा, रोंगटे खड़े हो गए, रेस्पिरेटरी रेट बढ़ा, स्वेटिंग और आईज बल्ज। साथ ही साथ यकृत में संचित ग्लाइकोजन ग्लूकोज में बदलकर रुधिर में आने लगता है। ठीक है, उसके साथ क्या होगा, यकृत में जो स्टोर्ड रहता है ना ग्लाइकोजन, वो ग्लूकोज में बदल जाएगा और रुधिर में आने लगेगा। वास्तव में एड्रीनलिन हमें संकटकालीन परिस्थितियों का सामना करने के लिए तैयार करता है।
ठीक है, इमरजेंसी जो सिचुएशंस होती है उनके लिए हमें रेडी करता है। गुस्से या डर के समय उत्पन्न होने वाले हाव भाव एड्रीनलिन के द्वारा ही उत्पन्न होते हैं। ठीक है, इस बात को आपको माइंड में रखना है कि जब भी आपको गुस्सा आए या डर आए तो जो आपके चेहरे पर या आपकी बॉडी पर जो भी हाव भाव होते हैं उसका रेस्पॉन्सिबल कौन होता है? Adrenaline gland. Okay, दूसरा होता है noradrenaline, it calms the body. तो ये क्या करता है? बॉडी को शांत करता है। ठीक है, वो एक्टिव कर रहा था, एड्रीनलिन क्या कर रहा था? एक्टिव कर रहा था, नॉर एड्रीनलिन शांत कर रहा है। ठीक है, तो इससे क्या स्ट्रेस और अलार्म एक्शन, ठीक है, विपत्ति प्रक्रिया हो गई है। स्ट्रेस और, और मतलब अथवा, ठीक है, स्ट्रेस या alarm action. Adrenal gland provides chemical defence mechanism to our body. ठीक है, तो ये क्या करती है? हमारी बॉडी को रासायनिक सुरक्षा प्रदान करती है। अगला, adrenal medulla's hormone prepare the body for fight और फ्लाइट कंडीशन। ठीक है, या तो लड़ने की कंडीशन के लिए तैयार करेंगे या फिर भागने की कंडीशन के लिए तैयार करेंगे। फोर एस कंडीशन और थ्री एफ, ठीक है, ये इसका रूल है। Four S, salt, sugar, sex hormone, source of energy. ठीक है, four hormone, four S sorry. Three F क्या है? फियर, फाइट, फ्लाइट, या डर, फाइट लड़ना, फ्लाइट भागना। ठीक है, फिलहाल के लिए इतना ही, आगे की चर्चा अपन आगे की वीडियो में करेंगे। Thank you.